आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे टाटा मोटर्स स्टॉक के बारे में। इस समय देखें तो 440 के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। वन साइडेड अपट्रेंड के बाद इस समय कंसोलिडेट फॉर्म में हो रहा है। बहुत सारे लोगों का ये क्वेरी है कि सर क्या टाटा मोटर्स टेस्ला बन सकता है क्या? तो जिस प्रकार से ईवी में देखेंगे तो मोनोपोली ही है और जिस प्रकार से कार्य करते हुए दिख रही है ईवी के अंदर तो बन सकती है, कुछ बड़ा बात नहीं है। मैं जब भी कहता हूं कि इस स्टॉक के जो लेवल हैं 3000 प्लस तक के लेवल की भी अगर बात करें तो नेक्स्ट टू टू फाइव year में देखें तो 3000 टू 5000 तक के लेवल भी दिख सकते हैं और मुझे आश्चर्य नहीं होगा। जब आप सुनते हैं कि 10 साल 15 साल 20 साल में पैसा 400 गुना 600 गुना करके दिया तो स्टोरी सुनने में अच्छा लगता है, लेकिन इस समय अगर फिर अगले 10-15 साल बाद आपको कहा जाए कि टाटा मोटर्स ने 400 के प्राइस से जो है पैसा को 200 गुना किया तो आप रिग्रेट करेंगे। उस समय आप आखिर बहुत बड़े हो रहे होंगे उम्र से, लेकिन रिग्रेट होगा। तो मेरा मानना है कि ईवी के अंदर आपको अगर बिलीव है तो टाटा मोटर्स एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। यहाँ देखेंगे from a return of respect return के परस्पेक्टिव से देखें तो संदीप सुब्रवाल का ये मानना है, सभरवाल का ये मानना है कि m&m को टाटा मोटर्स बीट करेगा और मैं इस बात से अग्रीड हूँ। यहाँ जेफरीज के तरफ से जो टारगेट दिया गया है 565 का दिया गया है और ये target short to medium term target है जिसका होरिजन काफ़ी छोटा होता है, लेकिन लॉन्ग टर्म के प्रोस्पेक्टिव से एक बेटर अपॉर्चुनिटी हो सकता है। यहाँ देखेंगे 2.06 लाख करोड़ इन्वेस्ट करेगी ओवर द नेक्स्ट फाइव ईयर और चूंकि टाटा के इंटीग्रिटी पे सबको बिलीव है, उसके एथिक्स को आप जानते हैं कि जितना अंबानी अडानी का वेल्थ है उतना टाटा डोनेट कर देती है। तो इस समय टेक्निकल ट्रेंड भी काफ़ी पॉजिटिव रहा है और यहाँ अगर आप देखें इस स्टॉक में तो ये एक मेजर ब्रेकडाउन दिख रहा है। इसको अगर ब्रेकआउट करता है तो ईजिली आप देखेंगे तो 530 टू 60 तक के लेवल दिख सकता है। स्टॉप लॉस आपका 400 या फिर 420 के नीचे का होना चाहिए एक छोटा एसएल के साथ। लेकिन अगर आप निवेशक हैं तो हर डिप पे बाइंग अपॉर्चुनिटी है, बिल्कुल इस समय शॉर्ट करने से बचेंगे।